Khalistani चरमपंथी गुरपतवंत सिंह pannu की हत्या की साजिश मामले में अमेरिका के कुछ सांसदों ने बयान जारी किया है। सीधे सीधे कहा गया है कि अगर भारत पर लगे आरोपों को ठीक से नहीं जांचा गया तो भारत और US के संबंध खराब हो सकते हैं। कड़ी कार्रवाई करने और ऐसा दोबारा ना हो इस बात का आश्वासन देने को भी कहा गया है। इसके बाद भारत सरकार की तरफ से कमेटी बनाने का ऐलान कर दिया गया है, जिसका अमेरिका ने स्वागत किया है। जानकारी के मुताबिक बाइडेन प्रशासन के अधिकारियों ने pannu मामले में पांच भारतीय अमेरिकी सांसदों को ब्रीफ दिया था। कांग्रेस सदस्य अमी बेरा, प्रमिला जयपाल, रो खन्ना, राजा कृष्णमूर्ति और श्री थानेदार ने मामले पर एक संयुक्त बयान जारी किया था, जिसमें कहा था कि आरोप पत्र में लगाए गए आरोप बेहद चिंताजनक हैं। हत्या की साजिश जांचने के लिए भारत सरकार ने समिति बनाई है, हम इसका स्वागत करते हैं। ये जरूरी है कि भारत इस मामले की जांच कायदे से करे। भारत सरकार के अधिकारी समेत बाकी आरोपियों को कटघरे में खड़ा करे और आश्वासन दे कि ऐसा दोबारा ना हो। इधर गुरपतवंत सिंह pannu वाले Khalistan समर्थक समूह सिख फॉर जस्टिस ने अमेरिका प्रशासन के बयान का स्वागत भी किया है। pannu ने खुद कहा है, यह आश्वासन करने वाली बात है कि अमेरिका कांग्रेस देश और विदेश में अमेरिकी नागरिकों के जीवन, स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की आज़ादी की सुरक्षा के लिए अपने मौलिक संविधान कर्तव्यों को लेकर दृढ़ है। ये अमेरिकी लोकतंत्र का आधार है। बता दें कि अमेरिकी अफसरों ने दो भारतीय नागरिकों पर गुरपतवंत सिंह pannu की हत्या की विफल साजिश में शामिल होने का आरोप लगाया था। निखिल गुप्ता और एक अनाम सरकारी अधिकारी अमेरिका का ये भी दावा है कि यही आरोपी हरदीप सिंह निज्जर के मर्डर की प्लानिंग में भी शामिल थे। भारत ने पहले ही pannu की हत्या की नाकाम साजिश से जुड़े आरोपों की जांच के लिए एक उच्च स्तरीय जांच दल का गठन कर दिया है। भारतीय नागरिक और इस केस में आरोपी निखिल गुप्ता चेक रिपब्लिक की जेल में बंद है। सुप्रीम कोर्ट ने उसकी बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका को टालते हुए कहा कि वो चेक रिपब्लिक की अदालत से ही संपर्क करें। निखिल की ओर से दायर याचिका में आरोप लगाए गए थे कि उसकी गिरफ्तारी के दौरान प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं किया गया था और उसे जबरन गौमांस और सुअर का मांस खिलाने के लिए मजबूर किया गया था।